सश्क्रीय काल जी, अचि वेट का रही है वडरे बार कॉंसन पता लगे है जो सारे आगे तर फिर अचिछ चलपए में सब तो पहले अच्छा प्रोमो वेख्या है तोसी प्रोमो नहीं रिख्या ने पर लेफ्टोप प्रोमो भिखा दो ला प्रोमो वेख्दे ने तेन मिनिट का फिर अपा गल शुरू कर देने और बहुत अठारा अवार्ड जीत चुकी है अभी तकी है सिर्फ पांच फेस्टिवल में और बेस्ट राइटर, बेस्ट डाइलोग, बेस्ट डिरेक्टर, बेस्ट एक्टर, बहुत सारी बहुत सारी बेस्ट चाइल्ड आइटिस्ट और कोस्ट्यूम्स बैट चाइल्ड आइटिस्ट पहली बार इस लड़के ने काम किया है और काममाल का काम किया इस बंदे ने बच्चे ने और एक छोटा सा किस्सा में बताना चाहूंगा कि पहले दिन जब शुटिंग हुई तो बच्चे के साथ मेरे सीम थे मेरा बेटा है क चरीब मौमद उसका नाम है टाइटिल रोल है इतना बड़ा मत बद सबसे बड़ा रोल है और वो कर कुछ नहीं पार मैं तो बहुत परशान हो गया बिलकुल मैंने का यार यह तो ऐसे फिल्म होईगी नहीं मदमा मजा नहीं है इस बात का तो तो डिरेक्टर साब को मैंने क अंत में पवंजी के सजैशन से इस नतीजे पर पहुंचे कि बच्चे के अंदर जो क्वालिटी है उसको निकालते हैं और करेक्टर को ऐसा ही बनाते हैं और वह कमाल ऐसा हूआ चमतकार हुआ दो दिन में बच्चा इतना कॉन्फिडिन्ट और वह इतना अच्छा काम किया उसने प्याच जो फिल्म खत्म होती है तो यश्वाल से पहले हर्षिद कहां ही पूछते है लोग बच्चा कहा बच्चा कहा है इतना अच्छा कान किया उसने और उसकी जो quality थी, उसका जो nature था, उसका attitude था, उसके अपजेट्चर, posture पकड़े हमने उसकी इनोसेंसी, उसकी आंखों की जो भी था, उसी को character बना लिया और बहुत कमाल रकान की है उसने, तो ये एक बहुत बड़ी achievement हुई नहीं तो फिल्म शायद मुश्किल बन पाती और जो भी देख रहा है केजरिवाल साथ भी देख रहे हैं मनिशे सोडिया पूरी कैडिनेट देख रही है हिमाचल प्रदेश के मुख्या मंत्री और कैडिनेट देख रहे हैं परसों तो सब क्योंकि इतनी चर्चा में है फिल्म जो भी इसका प्रोमो देखता है बहुत ही अच्छा मुद्दा है बिहार इवन बिहार के मंत्री उद्योग मंत्रियों कल देखी तो भी परलाद है बोड़े पूरे विधान सबाब में बात करता है उस बारे में कुछ करते हैं पुपलिसिटी कैसे हो सकती है तो अब यहां जल्दगाजी में थोड़ी सी प्रेस कॉंफरेंस हुई है सब लोगों कुछाद मेरे ख्याल से पूरी प्रेस आई भी नहीं होगी लेकिन कोई बात में हम जितने भी हैं वा क्वालिटी is more important than quantity तो मेरे ख्याल से में में लोग आटिके हैं तो हम शुरू करते हैं कितना प्रेस तो मैं सबसे पहले पावन शर्मा लीशे दारिश करूआ कि फिल्म के बारे में थोड़ा बताया है बेसिक क्या कहानी है और फिल्म क्यों बनाई है याद आपके कुछ सवाब जो बेसिक सवाब होता है किसे कि पूल लेकर के तो पावन जी मिरकल माई की जरूरत पढ़ेगी नहीं है ना और अच्छा लवीगा तो बेसिकली फिल्म का नाम है करीम मुहमद अभी बहुत सी फिल्मे आतंगवाद के उपर बन रही है जिसके नदर खून, खराबा और बच्चों को देखने तक में डर लगता है तो हमारा विचार ये आतंगवाद के जो मानसिक सोच है उसके उपर परहार कर सके और जो आतंगवादियों को पना दिया जाता है उनको शरन दी जाती है उसके उपर उनकी मानसिकता के उपर काम कर सके तो इसलिए इस फिल्म के अंदर बलड का कोई एक कत्रा भी नहीं दिखाया गया है कोई इस पूरी फिल्म जो है एक बच्चे के पॉइंटर उसी है इसलिकी इसको यूश ऐडिवर्ट मिला है आप फैमिली के साथ फिल्म को देख सकते हैं फिल्म बिसिकले बहुत से मुद्डों को उठाती है जैसे बहुत से सवाल बच्पन में हमरे जहन में होते हैं, हमारे दिमाग में होते हैं लेकिन किताबों में उनके जवाब नहीं मिलते हैं तो जिसे बच्चा एक सवाल पूछता है कि आतंग वादियों ने जब किसी का खूल कर दिया गया यंग लड़के का खूल कर दिया तो बच्चा बोलता है कि अबू आप तो बोलते थे कि अल्ला ने सब तहे किया हुआ है और सब कुछ उसकी मर्जी से होता है अगर इसको तहे था और उसकी मर्जी से हुआ है तो हम उसकी लाश पर रोक्यों रहे हैं तो मातन क्यों मना रहे हैं और अगर भगवान जो है अल्ला जो है वो सर्व शक्तिमान है और हम बोलते हैं कि यह बाद में सजा देगा गुना करने वाले को तो गुना होते हुए क्यों नहीं रोक लिया जाता अगर को किसी को चाकू मार रहा है तो उसी समय उसको क्यों नहीं रोक लिया जाता बाद में उसको सजा देने का क्या मतलब बना अब क्या जवाब है इसका कौन सी किताब में आपको इसका जवाब मिलेगा तो हम लोग जब काम कर रहे थे स्किप्ट पे तो इसके बहुत ही खुबसूरत से कांसर बाद देता है कि भगवान की नहीं ये अल्ला की नहीं ये शैतान की अउलादे है तो अगर आप लोजिकल जाएं तो भगवान और शैतान हर काल में हर समय में हर धर्म में रहा है शैतान भी बहुत ही पावरफुल रहा है तो ये शैतानी ताक्ते में जो इस तरीके की हरकत कर देती है भगवान को भी डौज करके इस तरीके का काम कर देती है उसके भगवान अल्ला उसको सजा देता है तो बच्चे के जो सवाल है जो आज की डेट में हम लोगों ने गूगल बाबा को ये अपना लिया हुआ है और हर चीज का जवाब बच्चे को बोलते है बटा देख ले ना गूगल पर देख ले अपने माँ से पूछ ले हम लोगों ने जवाब देना बंद कर दी है बच्चे के लेकिन वो नौलेज तो दे रहा है लेकिन संसकार कहां दे रहा है तो ये सवालों की कहानी है कि माबाप को किस तरीके से बच्चों के सवालों का जबाब देना चाहिए उसमें संसकार है उसमें एमोशन है उसमें फील है उससे सरफ और सरफ रटा रटाया नॉलेच है दूसरी चीज कि जब आतंकवादियों को छुपाया जाता है तो क्या मानसिकता होती होगी उसकी छुपाने वाले की कश्मीर में या वाइड के किसी भी कोने में तो यही सुचता होगा कि मेरी फैमली, मेरा घर मेरा गाउं जो है महफूज रहे, बचा हुए रहे अगर एक दिन आकर कि यहां पर रुख जाते हैं तो उससे मेरी सेथ पर क्या असर पड़ता है हम लों तो बच्चे रहते हैं तो इक क्या चुन रहे हैं, जिन्दगी लेकिन फिल्म के अंदर जो यश्पाल भाई का करेक्टर है और अपनी बच्चे को जो शिक्षा दे रहे हैं वो यह है कि जिन्दगी जो है अगर अकल को आपके बच्चे को उठाके लेके जाएंगे आपके बीबी को उठाके लेके जाएंगे तब भी आप जिन्दगी चुरोगे यह जमीर तो जमीर मार के क्या जिन्दा रहा जा सकता है तो यह सबसे बड़ा एक प्रश्ण जो है हम लोग ने इस फिल्म में उठाने की कोशिश की है कि बच्चों के अंदर पहले पर ही संसकार भरे आज की डेटना बच्चे को घर में जाके पूछीगा जमीर क्या होती है तो शायद इसको जमीर का मतलब भी नहीं मालूम होगा तो बच्चों को जमीर होती क्या है यह बताने कि हम लोग कोशिश करें ताकि जो जनरेशन तो पुलिस अपना काम कर रही है लेकि बींग एक मीडिया परसन एक हम लोग एक ऐसे आप लोग हम लोग एक ऐसे मीडिया से बिलॉंग करते हैं कि भोई बहुत ही खतनाक है यह बहुत खतनाक है जब हम एक ऐसे लोग हैं जो घर के अंदर जाके घुश जाते हैं आपका निउस्पेपर ऐसे सरक जाता है अंदर दर्वाजे के अंदर से और अंदर पहुंच जाता है लेकिन अगर किसी सेल्जमेन को हमें नहीं परना होता नहीं देखना होता उस पंफ्लेक्ट को नहीं लेना होता तो गेट के पर रोक दिया जाता है कि इस तरीके के लोगों को अंदर मत आने दो लेकिन टीवी, फिल्म, मीडिया, नीज़ पेपर आप घर के अंदर जाके गुशते हो तो समाज के अंदर हमारी जिम्मेदारियां ज्यादा बढ़ जाती है हम भी कोई बहुत अच्छा आलुपया जो वो तंबा करते हुए लाकों करोडर रुपय कमा सकते हैं लेकिन इस तरीके कि आफ़ बीट फिल्म बना करके हम एक समाजिक जिम्मेदारी समझते हुए इस फिल्म को बनाने की कोशिश की है आपको है निजिक सुनते ही जी म्यूजिक इसको बिज्च कर रहा है सुनते ही इतना कायद होगा इस म्यूजिक है तो माल है हम करेंगे रभी दूराले का हमारे लुड़ोसर साह है वह अगर दो शथ बोई मैं चाहें एराब के सवार नमस्ता है अजिक हम तो हमें तो हमी भी लेct हम तो अब दिखाने ग़ार है हम नहीं लेड़ाता है हिखता है अभी देखते हैं बात करते हैं चोटे पच्छों की बात है कॉलिड़ीस की बात नहीं बात है बात है早 कि 10 साह का बच्छा है वोज इंस्पिरेशन तो इसे लिए और जो बिल्ट बिल्ट मतलब पेरेंस टीचर और बच्चे सब अधर आए तो मैंका आजी दुनिया तो आई गई गई ना जो भी देखता है मुश्क ताई कि चुटिंग कहां हुई है तो की लोकेशन ऐसी है हम दुखी आचुके हैं परिवा परिवा चुके हैं ये कारें और ये बीडिंग और ये सड़कें देख आएक तेखकर एक अलग सा अथा सुगून मिलता है ऐसे फिल्मों देखकर थे तिया जारे यार चलो कहीं लोकेशन अलग है कुछ तो कि अधिक कश्मीर में हमने की थी लेकिन मुहमद नां से बहुत तकलीफ थी और हमें बहुत मुश्किल भी धंकी भी और तो हमने रिस्क नहीं लिया अगर कर नहीं होती तो शायद जैसे अवंजी ने कर्ट देटर होई ती बत मुहमद के ओपर बहुत से 600-700 लोगों के खतना कमेंट्स आना मतला हमसे दूर होने लग गए ये कॉमिनिटी और हम मेरा मान आज़ा है कि फिल्म तो उन्हीं के लिए है अगर हम उन्हीं को दूर कर देंगे वही सिनेमा वाल में पत्थर मारेंगे और वो करेंगे कि मत देख कि लोग इस फिल्म को देखे इसलिए हमें कोई भी सेंशेशन कुछ भी ऐसा हंगामे की जरूरत नहीं है मुहमद को करीम मुहमद कर देने से अगर सब लोग इस फिल्म को देखते हैं तो हमारे लिए उससे बड़ी खुशी की बात क्या होगी दूसरे बात कह रहे हैं आप देखिए यही एक बहुत बड़ी लड़ाई ये परलर सिनेमा की, जिस सिनेमा की हम बात कर रहे हैं, जिस सिनेमा की फिल्म बनी है, ये बहुत लड़ाई है और ये जंग धीरे धीरे जीती जा रही है, प्राइविट चान्ने बालों को समझ आ गया है, वो लोग बालिका और उस तरीके के सब्जेक्ट लेना शुरूआ है, हमारी आउडियस धीरे धीरे जागरुक हो रही है, हमारे स्टार भी हो रहे हैं, पेले टेक प्रेम कथा भी बन गई है, आपकी मुक्ति भवन भी बहुत अच्छी लोगों ने सराई, कड़वी हवा भी सराई गई, जो बीड़ा है, इसके लिए कोई पॉल्टिकल वो नहीं चाहिए, मज़े भी बात ही, इसके लिए हर पॉल्टिकल, पार्टी, हर एक आदमी जुरने के लिए तैयार हो रहा है, लेकिन हमको भी टाइम लग रहा है, हमारे पास इतना पैसा नहीं है, फंड नहीं है, कि हम इस ऐसा कुछ नहीं है, हम लोग आमने सामने होके बातचीत करने के लिए आए हैं, तो हमारे नहीं सबसे बड़ा साधन आप हैं, और प्रेस हमको दिली में, मैं तो हरान हो गया है, लोगो चैनल्स के, खुछ से फोन आके, लाइव करने के लिए सब तरीक है, वैसा ही चंदीग हमारा पूरा पूरा आम लोग यह की परिमार और इस परवार के लिए हमको अच्छा साइटे देना है, अच्छा साइटे जिसे आप लोग अच्छे लिखते हुंग, रिपोर्टिंग या किस तरीके की करनी है, कैसी करनी है, आप लोग की बिग चुछ रहती है, ना? अभी आप ने नाटकों में काम किया। इसके बात मूत आपकी सिंपल चेमिकर क्या राज़ा। अपके साथ कोई ओड़े गाड़ दिए हैं, आपकोई अच्छा है बाद याज़ा। वैसी फ्रेजेक्टेशन नहीं है। देखें सर, अभी ना समझाने क्या जानी मिले दिने, आजटी मर्पी लंगी बेस जाना है तो यही तरीका है, वो पूल तरीका नहीं है, अब आप देखें, आमिर खान सबसे पहले समझ गया इस पार को, आमिर खान मजान से शुरू हुआ है, आज तक सैंसिकल फिल्मे कर रहा है, इशू बेस, उससे करें मन, मेना ये वो एक दोपर खोड़ करके वैसी थी, एक तम से चे, आजब जमीन पर रगंदे बसंती, थी बियर शुप बतनी, और अब ही कास्ट कमर्शल था कि भीर में इसमें स्कावर जमन लगे रहे तो धुन थी, द्रद्दा की शल्मान खान को इस तरीके थी, अब सल्मार खान को ले लिजिए, बोडी कार ये कुंसी दी करते हैं, बहुत सा याजी विरीव से फिल्म हैं, आगे लाइन को बदरंगी भाइजान, टूब लाइट और सुल्तान बगारा जो सेंसिबल फिल्में हैं तोड़ी हैं, अपने अक्षर कुमार बदर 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 आएंगे लाइन पर तब तक शारी क्यों बजरी जाएजी, तो ऐसे याज़े का मनदर ये है, कि सारे अज़े देवन भी रेर और ये बीच में, मेरे कहने का मतलर है कि धीरे धीरे सब को इस तरफ आना परेगा, और सिंप्लिसिटी उर्म के समझाना करेग कि या हम कोई आसमान से उत्रेवे लोग नहीं है, हम जमीन के ही आपके जैसे लोग है, तो बस हम वहाँ है, आप लहाँ है, पर कितने हैं, तो मुझे लगता है कि वो सोशा, वो दिखावा करने का मुझे ही कोई मतलग नहीं है, लेकिं क्योंकि सल्मान खान और ये बड़े- धोड़ी कार होनी चाहिए भाई क्योंकि तार के पिना, गाडी के पिना घर उठना चाहिए, ये जो निड़ है, मैं लिख होना चाहिए, वारवना चाहिए, शूटिंग में तो ये हमारी बेसिक नीड्स हैं और अधरवाईस मुझे लगता है कि दिखावा करनें से, मैं तो पिखाबा करूं, मैंने ऐसा क्या कर दिया, मैं तो अतने आपको स्टार के भी मांगता ही हूँ, मैं एक्टर मांगता हूँ, थेटर का तो वही रहा हूँ अजन्द के लिए, वीज दिन आपने का पने की चेंड की लिए, यह पेटिक नहीं सच्चा ही है, बिल्कुल हंगेट प्राणा की लाता है, लेकिन हमने बगरवार मुझों से कपड़े लिये, उनने के कपड़े लिये, वही मैंने करने और मैंने लगाता है, क्योंकि बख बढ़ रही होती है, इतनी ठंद होती है, और उपर से रीचे उप सफ़र कर रहे होते हैं, नीचे से उपर, तो उसमें रहने का लोगो कहां टाइम मिलता है इतना, तो मैंने की रिसाइट किया, वो कपड़े ताकि ऑथेंटिक लगे, जैनुमिन लगे, मैं खाते, पीते, सोते, जाते वही कपड़े पहन के सोता था, और उसी कपड़े में रहा हूं, हां बस्ते से सोया तो पोर उतार दिया, या अधियर जाटे की खाल दिया, और लारा दिया खर बनाता, उसी घर के चुबें जहों खाना बता कि जोए, तैकि मेरा खर मेरा खर लेके परिवारे बरादा दिया, उस पिर उस पिर अपर को नमक पहाबात को बहाद बनाया, अब गताएगी, यह डायोट इस फिन का तो तो उस बूल रहा हूं, जो बूल रहा हूं, कि नहीं पुलिस को खबर करो, यार भी खबर करो कोई, वह नहीं मान रहे हैं। तो आपको उस वकत कर ़ेलो ओ जी जापाई ओऐ घरत नहीं है तुमारे घरत नहीं है तुम गरगी कि तुम गर्दी की दर जिए से जिंदा हूँ नहीं वड़स तुम के दर जिए जिंदा है और तुम उंको बहुत बेने हो बत्रमाद बत्रमाद जब 1,000 पर पहालों पर बखुले तुफागों उने चटते हैं तो मौत को सीमें दबात जबते हैं पता हुए उन्धा क्या होगा बखुशा हमें हुए जी जो भाई भाई वह हमारे बहुत बोहां के तो पेसा शिंदे के नहीं पास आघी है ना प्रीस है पर इदर इदर जी जाबाई हमें की आफाख बता सकते हैं वो जी जाबाई वहरां के जने जनामों ए देड का बच्चा उठा करे जाते हैं तो पूरे परवाल का तलेजा निकल के बाँ आ जाता हुए विम्हतो हजआ हो इसे हो अल्माणी जिर बदी घसा मैंने की जाता हैं झाल झालता है जाता है जाता है खालता है सकता है